नमस्कार हिमाचल अभीअभी.com का रेडियो बुलेटिन सुन रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ नेहा गुपता इस बुलेटिन में हम बात करेंगे प्रदेश भर की तमाम बड़ी खबरों के बारे में लेकिन शुरुआत करेंगे मुख्यस सुर्खियों के साथ हिमाचल कॉंग्रिस प्रभारी राजीव शुक्रा बोले सत्ता में आने पर OPS बहाल की जाएगी आउट्सोर्स को नियमित कर ठेकेदारी प्रथा भी होगी बंद। की कोटी धिमान पंचायत के प्रधान उप्रधान सस्पेंट लाखों का सरकारी सिमेंट बेचने की शिकायत के बाद गिरी गाज। नैशनल स्की एंड स्नोबोर्ड चेंपिंशिप दो अप्रेल से लाहल की स्की धलानों पर खेलेंगी बारती में। अभी और सताईगी गर्मी चार जिलों में अधिक्तम तापमान ने तोड़े रिकॉर्ड मैदानी भागों में लू का एलर्ट अब समचार विस्तार से। आपके स्वास्तिक अप्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल कांगरा हिमाचल हिमाचल में कॉंग्रेस ने करमचारियों वो अन्यवर्गों को लुभाने की घोशनाय करनी शुरू कर दी हैं। कॉंग्रिस ने घोशना की है कि यदि कॉंग्रिस सत्ता में आई तो पुरानी पेंशन बहाल की जाएगी इसके अलावा ठेकेदारी प्रथा को खत्म करके सीधी भरती भी की जाएगी और आउट्सोर्स पर लगे सभी कर्मियों को नियमित किया जाएगा हिमाचल कॉंग्रिस प्रभारी राजीव शुक्तला ने शिमला में कहा कि बीजपी सरकार ने करमचारियों का शोशन किया है बीजपी सरकार करमचारी विरोधी है और प्रदेश में कॉंग्रिस सरकार बनने पर OPS बहाल की जाएगी आउट्सोर्स भरती को बंद कर सीधी भरती की जाएगी और आउट्सोर्स पर सभी करमचारियों को नियमित भी किया जाएगा वहीं उन्होंने घोशना की है कि करुणा मूलक आश्रितों को भी नौक्रियां दी जाएंगी सीएम जैराम आज सिरमोर जिले के शिलाई विधानसभा क्षेत्र के एक दिवसियत दोरे पर थे और वहां उन्होंने 20 करोड रुपे की विकासात्मक परियोजनाओं के लोकारपन और शिला न्यास किये इसके बाद सीएम ने कफोटा के पब गाउं में जनसभा को संबोधित करते हुए कॉंग्रेस पर जम कर निशाना साधा और कहा कि देश के चार राजियों में हाल ही में हुए चुनावों के बाद प्रदेश में कॉंग्रेस निर्तित्व की स्थिती दैनिय है बीजेपी ने इन सभी राजियों में भारी जनादेश से जीत हासिल की है और प्रदेश के लोगों ने ही माचल में भी बीजेपी सरकार को पुनह सत्ता में लाने का मन बना लिया है पॉंटा साहिब बलुपुर देहरदून राजमार्ग को भी फोर लेन बनाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है इस राजमार्ग का निर्मान एनेचाय करेगा वहीं केंद्रिय सडक एवं परिवहन मंत्री नितिन गटगरी ने इसके लिए 1093.01 करोड के बजट की स्विक्रिती भी दे दी है बतादे कि भविश्य में राजधानी दून को जोडने वाले सभी राजमार्ग फोर लेन में तब दिल हो जाएंगे हरिद्वार देहरदून राजमार्ग फोर लेन हो चुका है दिल्ली देहरदुन राजमार्ग को फोरलेन करने की कारिवाही पहले ही शुरू की जा चुकी है अब बल्लुपूर से शुरू होने वाले पॉंटा साहिब राजमार्ग को भी फोरलेन बनाया जा रहा है जिसके लिए केंद्रिय सडक एवं परिवहन मंत्राले ने बजट भी जारी कर दिया है आमाद्मी पार्टी की पंजाब में हुई जीत के बाद अब आप हिमार्चल में अपनी जड़े मजबूत करने में जुट गई है आमाद्मी पार्टी ने धरमशाला में एलान किया है कि हिमार्चल में आगामी विधानसभाद चुनाव में सभी सीटों पर वो चुनाव लड़ेंगे और अपनी सरकार बनाएंगे हिमार्चल के लोगों को फ्री विजली पानी, शिक्षा व स्वास्ते सुविधाएं दी जाएंगी आमाद्मी पार्टी के नेता वद दिल्ली के स्वास्ते मंतरी सतेंदर जैन ने धरमशाला में कहा कि पार्टी ने पंजाब में 117 में से 92 सीटें हासिल की है और इसी प्रकार अब हिमार्चल में भी आगामी चुनाव लड़ा जाएगा और पार्टी जीत भी हासिल करेगी उन्होंने बताया कि सभी 68 विजानसभा सीटों में संगठन को गठित किया गया है हिमार्चल में शिक्षा और स्वास्ते मुख्य मुद्दे रहेंगे अब की बार आम आदमी को जनता चुनेगी क्यूंकि अब लोग दोनों ही पार्टियों कॉंग्रेस और बीजेपी से परिशान हो चुके हैं शेस समचार प्रेक के बाद आपके स्वास्तिका प्रहरी श्रीबालाजी हॉस्पिटल कांगरा हिमाचल सिर्मोर जिली के विकास खंट संग्डाह के अंतरगत आने वाली ग्राम पंचायत कोटी धिमान की महिला प्रधान इंद्रा देवी उप्रधान सुरेंदर सिंग वो वाड सदस्य कुलदीप सिंग को जिला पंचायत अधिकारी अंचित डोगरा द्वारा ततकाल प्रभाव से दनी लंबित किया गया है विजिलेंस कमेटी के अध्यक्ष दलीप आजाद चार वाड सदस्यों वो कॉंग्रिस मंडल महासचिव सहित तीन पूर्व पंचायत प्रधानों सहित कुल 42 लोगों द्वारा प्रधान के खिलाफ सरकारी सिमिंट के करीब 797 बैक बेचे जाने पती द्वारा पंचायत के काम में हस्तक शेप वो सरकारी धन के दुरुप्योग जैसे आरोप लगाते हुए इसकी शिकायते संबंदित अधिकारियों से की गई थी पंचायत के विभिन कामों के लिए जारी हुए करीब 1,90,000 रुपए के सरकारी सिमिंट के 600 बैक को बेचने अत्वा इसके दुरुप्योग की पहली शिकायत के बाद दूसरी शिकायत 197 बैक कोटी धिमान से करीब 20 किल किलमीटर दूर खाला क्यार में स्टोर करने की हुई जिसके बाद ये कड़ा एक्शन लिया गया है हिमाचल में लहौल की स्की धलानों में पहली बार देश फर के स्कीयर अपनी प्रतिभा के जोहर दिखाएंगे हिमाचल प्रदेश सरकार और हिमाचल प्रदेश विंटर ग दुमार ने बताया कि दो से चार अप्रैल तक आयोजित होने जा रही स्की एंड स्नोबोर्ड चैंपिंशिप में देश भर से करीब डेट सो प्रतिभागी भाग लेंगे शीत मरुस्तल लहौल घाटी में पहली बार स्की एंड स्नोबोर्ड की नैशनल आमंत्रन मौसम विज्यान केंद्र शिमला की ओर से जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में आगामी चार दिनों तक मौसम साफ रहने की संभावना है ऐसे में इस दौरान पारा और चड़ने की संभावना है प्रदेश के मैदानी जिलों में एक अप्रैल को भी लूट चलने का अलर्ट जारी किया गया है गुरुवार को भी पूरे प्रदेश में मौसम साफ रहा मैदानी जिलों में लूट चलने से दिन के समय लोगों का घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है शिमला मैनाली वह अन्य हिल स्टेशनों में पसीने छूटने लगे हैं रेडियो पुल